एक, दो, तीन और चार। चंद सेकंड के भीतर दो मंजिला मकान धड़ाम। एक बार फिर देखिए आसमानी आफत का डराने वाला ये वीडियो। जर्जर हो चुके इस मकान के गिरते ही वहां धूल का गुबार छा गया। ताश के पत्तों की तरह ढहते मकान की ये तस्वीर मध्य प्रदेश के दतिया से आई है। बस गनीमत ये रही कि जिस वक्त ये मकान भरभरा कर गिरा तब तक लोग घर के बाहर निकल चुके थे। एम पी के दतिया में जोरदार बारिश लोगों के आशियाने और जान छीन रही है। भारी बारिश के बाद अचानक इस मकान की छत गिर पड़ी, जिसके बाद अंदर मौजूद एक आदमी मलबे में दब गया। घटना की सूचना मिलते ही फौरन उस आदमी को बाहर निकालने की कोशिशें शुरू हुई।
ओ अच्छा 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 टूट जाएगा। ओ आराम से, अरे ओ आराम से।
सिर्फ ग्यारह सेकंड की ये तस्वीर बाढ़ की विभीषिका के मायने समझाने के लिए काफी है। दो किसान अचानक आए सैलाब के बीच फंस चुके हैं और पेड़ की टहनियों का सहारा लेकर जान की गुहार लगा रहे हैं।
ओ अच्छा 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 टूट जाएगा। ओ आराम से, अरे ओ आराम से।
पानी का स्तर देखिए, सिर्फ पेड़ का ऊपरी हिस्सा दिखाई दे रहा है, जबकि पूरा का पूरा तना डूब चुका है। तस्वीरें मध्य प्रदेश के शिवपुरी की हैं, जहां छत्तीस घंटे से लगातार हो रही बारिश ने कोहराम मचा दिया है।
ओ अच्छा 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 टूट जाएगा। ओ आराम से, अरे ओ आराम से।
एक नया डिप्रेशन बन रहा है, यानी लो प्रेशर एरिया है अभी जो दक्षिणी बांग्लादेश में है, वो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और दो दिनों के अंदर डिप्रेशन बन जाएगा, वो भी मध्य भारत तक पहुंचेगा। उसके प्रभाव से पूर्वी और मध्य भारत में अच्छी बारिश होगी।
पानी से लबालब ये यूपी के कन्नौज का पुलिस स्टेशन है, जहां न सिर्फ पानी का कब्जा हो चुका है बल्कि तेज हवाओं ने मजबूत पेड़ों को जड़ से उखाड़ फेंका है।
बर्बाद फसलें, उखड़े पेड़, बिजली के खंभे, मकान की ढही हुई दीवारें, ये सब तबाही के वो निशान हैं जो बारिश अपने साथ लेकर आई है। ये वो कन्नौज है जहां से यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav सांसद हैं, लेकिन फिलहाल कन्नौज में भारी बारिश ने कोहराम मचा रखा है। बिजली के ट्रांसफार्मर गिर गए, जबकि कई हेक्टेयर में लगी फसलें बर्बाद हो चुकी हैं, जिसके बाद किसान बेहद परेशान हैं। गांव वाले कुदरती प्रहार से कांप उठे हैं और प्रशासन जल्द राहत पहुंचाने की बात कर रहा है।
के सभी कार्मिक अपने अपने क्षेत्र में गए हैं और पूरी सूचना इकट्ठा कर रहे हैं। नियमानुसार यथाशीघ्र इन सभी लोगों को जो भी है राहत के अनुमन्य राहत है ये प्रदान।
नौवीं तस्वीर, उत्तर प्रदेश में बारिश आफत बनकर बरस रही है और उसकी गवाही बनकर अगली तस्वीर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी से आई इस तस्वीर में एक बस किसी तरह पानी में लुढ़कने से बची हुई है। रास्ते पर करीब एक फीट तक पानी आ चुका है। गौर कीजिएगा, इस फंसी हुई रोडवेज की बस में यात्री सवार नजर आ रहे हैं।
भैया बढ़ाओ गाड़ी यार।
गनीमत ये रही कि बस पानी में गिरने से बाल बाल बच गई और वक्त रहते बीस यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। लेकिन हर बार किस्मत साथ नहीं देती। यूपी के लखीमपुर खीरी की ही अगली तस्वीर देखिए, जहां बाढ़ के बहाव में भारी भरकम टैंकर बहकर पलट गया है। इन रास्तों से पुलिस प्रशासन ने वाहनों का निकलना बंद कर दिया है, बावजूद इसके लोग मान नहीं रहे। दसवीं तस्वीर, बादलों की बगावत के बिगड़े हालात की गवाही देने वाली दसवीं तस्वीर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।